नमस्कार ये है हिमाचिल अभी अभी और मैं हूँ आपके साथ राधा ठाकुर। वीडियों में लड़कियां कुलू जिला मुख्याले के साथ ब्यास नदी के किनारे गुत्थम गुत्था कर रही है देखिए सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा लड़कियों की मारपीट का ये वीडियो बताया जा रहा है कि शराब की नशे में होने के चलते ही ये मारपीट की घटना पेश आई है वहीं पुलिस ने यूवतियों पर मामला दर्ज कर लिया है इसमें से चार यूवतिया नाबालिक बताय जा रही है जब कि एक यूवति 19 साल की है वीडियो में आप देख सकते हैं कि पास में ही दो कुटे भी यूवतियों के इस लड़ाई को बड़े ध्यान से देख रहे हैं शायद ये सोच रहे हैं कि इंसानों के कितने बूरे दिन आ चुके हैं और ऐसे तो हम भी आपस में नहीं लड़ते फिर पुलिस ने यूवतियों के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है और 10-10 हजार रुपए के बेल बाउंड देने के बाद इन्हें परिवार के सुपूर्ट कर दिया है दोस्तों आपको बता दे कि हमाचल में एक के बाद एक हिंसा के ऐसे वीडियो सामने आ रहे हैं जिसका सिलसिला शुरू होता है सडक चौडीकरण को लेकर महिला मंडल की सदस्यों की एक व्यक्ति के साथ हुई गाली गलोच और लाठी डंडे बरसाने से इस वीडियो को देखकर हमाचल के लोग हरान रह गए थे इसके बाद यूवक और यूवतियों की मारपीट का एक वीडियो सोचल मीडिया पर खुब वाइरल हुआ था और इसके बाद शिमला के कुपवी गाउं में ग्रामिनों के बीच भी जम कर लाठी डंडे चले और अब एक बार फिर लड़कियों की मारपीट का ये वीडियो वाइरल हो रहा है ऐसे में शांत हमाचल में बार बार इस तरह की घटनाए सामने आना अच्छे संकीत नहीं देता खेर एसपी कुलूग और उसिंग से मिली जानकारी के अनुसार पुलिस ने सभी लड़कियों को विभिन धाराओं के तहत गिरफतार किया था और बाद में बेल पर परीजनों के सुपूर्द कर दिया है इसके लिए उन्होंने दस-दस हजार रुपए के बेल बाउंट दिये हैं उन्होंने बताया कि सभी युवतियों ने नशा किया हुआ था जिसकी पुष्टी मेडिकल में हो चुकी है युवतिया नशा करने के बाद आपस में जगडा कर रही थी इसके चलते पुलिस ने सभी युवतियों के खिलाफ कानूनी कारवाई अमल में लाई है तो इस तरह के वाइरल वीडियों होना हिमाचल में कही न कही अपने आप में चिंता जनक संकेत है फिलहाल के इतना ही हिमाचल की हर छोटी बड़ी अपडेट आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे आप बने रहे हिमाचल अभी अभी के साथ नमस्कार